स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो बेहद ही खास होने वाली है because आज हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे टॉपिक्स पे जिनका इस बार एग्ज़ाम में आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। नाउ इस वीडियो में हम लोग लगभग ऐसे पंद्रह टॉपिक देखेंगे और फिर इस सीक्वेंस में आपके पास एक दो वीडियोस और आएंगी, तो हम लोग साथ में डिस्कस भी करेंगे कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अगर उस टॉपिक पर बेस्ड रहेगा। तो सबको पता है पिछले साल और इस साल जो चीज़ सबसे ज़्यादा चली है that is Covid nineteen. तो इस पर बेस्ड क्वेश्चंस डेफिनेटली पेपर में पूछे जा सकते हैं, फिर चाहे वो ऑब्वियसली अभी के टाइम पे वैक्सीनेशन से रिलेटेड होंगे, कॉजेज एंड इफेक्ट पे बेस्ड हो सकता है क्वेश्चन, साथ ही साथ कोविड की वेव से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है और इंटरनेशनल डिप्लोमेसी पर क्वेश्चन बन सकता है। यानी यहाँ पर हम लोग कुल मिलाकर बात किस चीज़ की करेंगे, गावी अलायंस प्राइमरली बात होगी। That means जो कोवैक्स कैंपेन चला है इंटरनेशनल, उसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए और उसमें इंडिया का role definitely Serum Institute of India और एस्ट्राजेनेका ने जो कोविशील्ड डेवलप किया है वो एक बहुत बड़ा एक कैंप का पार्ट रहा है, कैंपेन का पार्ट रहा है। तो कोविड नाइन्टीन पहला टॉपिक। दूसरा, छः महीने से पिछले आप सब देख रहे हैं प्रोटेस्ट चल रहे हैं अगेंस्ट फार्म लॉज। तो हमारे पास तीन जो फार्म लॉज हैं उनके टर्म्स कंडीशंस क्या कहते हैं वो लॉज और उस पर बेस्ड प्रोटेस्ट पे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। Again keeping a tinge of जो आपका एक पॉलिटी का पार्ट है वो भी उसमें इन्वॉल्व रहेगा, फंडामेंटल राइट्स का, तो राइट टू प्रोटेस्ट और ये सारी चीज़ें उसमें आपको जाननी है। Another very important topic environment से रिलेटेड is ethanol blending. अब तक हमारा जो टारगेट था एथेनॉल ब्लेंडिंग का फ्यूल में, जिसको हम लोग ई सीरीज़ में रखते हैं, जैसे ई टेन अभी तक हम टारगेट लेकर चल रहे थे, यानी टेन परसेंट ऑफ इथेनॉल। अब हमने इसको ई ट्वेंटी कर दिया है। टारगेट पहले रखा गया था कि ट्वेंटी थर्टी तक ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल की ब्लेंडिंग होगी, यानी हर सौ लीटर फ्यूल में ट्वेंटी लीटर एथेनॉल होगा, यानी बायोफ्यूल हो जाएगा। अब इस टारगेट को ट्वेंटी थर्टी की जगह पीएम मोदी जी ने ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव कर दिया है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है एंड ऑब्वियस है कि ये एनवायरनमेंट के लिए तो इको फ्रेंडली मोड तो रहेगा ही रहेगा, मोर ओवर गवर्नमेंट के लिए कहीं ना कहीं सेविंग्स भी लाएगा, because majorly हम लोग जो पेट्रोलियम की बात करते हैं जब भी, तो हमेशा इम्पोर्ट की बात आती है कि भाई इंडिया पेट्रोल बहुत ज़्यादा एक्सट्रैक्ट नहीं करता है, तो we use to import it from other countries. Ethanol blending से फ़ायदा क्या होगा इकोनॉमी में? लगभग लगभग आप कह सकते हैं annually you'll see a saving of around thirty thousand crore rupees.
तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए रहेगा। Another very important topic is, सबने सुना हुआ है, आरसीईपी यानी रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। तो आरसीईपी का recent ASEAN plus five dialogue, पहले सिक्स होता था, इंडिया ने तो मना कर दिया आरसीईपी के लिए, नाउ आसियान प्लस फाइव, ये आपको पता होना चाहिए। क्यों आरसीईपी की इंपॉर्टेंस है? बिकॉज ये दुनिया का सबसे बड़ा world's largest free trade agreement है, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट इज मिशन मार्स, एक competition between China and US. तो कंपटीशन बेसिकली जूरोंग और परसिवरेंस का। ना सिर्फ यहाँ पर बात रुकेगी परसिवरेंस और जब भी हम बात करेंगे जूरोंग की, आपको ध्यान यहाँ पर ये भी रखना है कि इसके साथ हम इंडिया में कौन-कौन से मिशंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो अकॉर्डिंगली चाइना की space agency, NASA and ISRO, एक त्रिपार्टाइट विंग में आपको देखना है चीज़ों को। देन नेक्स्ट हमारे पास आता है करेंसी स्वैप अग्रीमेंट्स। इधर आपने काफ़ी सुना है ये कि इंडिया ने जापान के साथ करेंसी स्वैप की, या हम सपोज़ यूएस के साथ करेंसी स्वैप कर रहे हैं, किसी भी कंट्री के साथ हम लोग करेंसी स्वैप करते हैं, उनका करेंसी लेना, अपना करेंसी उनको देना, so as to neutralise the effect of the variation in international market. जो मनी वेरिएशन होता है, uh, uh, आप कह सकते हो रुपी का या डॉलर के वैल्यूएशन पर रुपी का जो आए दिन हम सुनते हैं कि पैसा रुपया गिरा या रुपया चढ़ा, तो ये जो चीज़ें हैं इसको थोड़ा सा न्यूट्रलाइज कर सकता है करेंसी स्वैप। तो जापान के साथ अभी रिसेंट पास्ट में इंडिया ने काफ़ी सारे करेंसी स्वैप अग्रीमेंट किए हैं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट खास इंटरनेशनल अफेयर्स पे ही चलें तो यूएसए का rejoining to the Paris climate agreement, यानी UNFCCC, United Nation Framework Convention on Climate Change, जिसको आप पेरिस क्लाइमेट एकॉर्ड कह रहे हो या पेरिस क्लाइमेट अग्रीमेंट हम कह रहे हैं। तो यूएसए इसमें रीजॉइन कर रहा है। रीजॉइन क्यों कर रहा है? क्योंकि इसने एक बार एग्जिट कर दिया था, and that was because of the president of USA Donald Trump ने ये बोला कि हम लोग इससे एग्जिट करेंगे, और जब ये उन्होंने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया after a frame of one year USA ने एग्जिट कर दिया था। जो बाइडन ने ये कमिट किया था कि as and when he'll be the president, ये फर्स्ट डिसीजन होगा इनका कि वापस से रीजॉइन करेंगे पेरिस क्लाइमेट एकॉर्ड को।
तो एक another very important topic. Moreover हमारे पास आता है अभी रिसेंट पास्ट में चाइना के लिए कंसर्न, चाइना के लिए थ्रेट है कि जापान और ऑस्ट्रेलिया ने अपनी नज़दीकियां बढ़ा ली हैं। Japan Australia bilateral defence pact, basically अगर इसके लिए टर्म यूज़ की जाए that is R A A, इसको आर ए ए कहा गया है, यानी reciprocal access agreement, reciprocal access agreement. अब जापान ऑस्ट्रेलिया तक पहुंचेगा, ऑस्ट्रेलिया जापान के कोस्टल एरियाज तक जाएगा और एक दूसरे के इक्विपमेंट से लेकर सारी चीज़ों को वो रेसिप्रोकेट कर सकते हैं। और इससे चाइना काफ़ी ट्रिगर्ड है, क्योंकि पूरे के पूरे इस रीजन की जब भी हम बात करेंगे एशिया पैसिफिक की, तो उसमें चाइना का हमेशा से डोमिनेंस रहा। उस डोमिनेशन को रिड्यूस कर रहा है अब जापान ऑस्ट्रेलिया। और लगे हाथ अगर हम यूएस और इंडिया की भी बात कर लें तो वो भी इसको टक्कर दे रहे हैं। इंडिया की तरफ चलें तो we have a very important part of union budget 2021। Nirmala Sitharaman जो कि हमारी मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस हैं, उन्होंने बजट प्रेजेंट किया फेब के महीने में, यूनियन बजट 2021 का, जिसमें बहुत अच्छे एलोकेशंस दिए गए हैं। हेल्थ केयर पे काफ़ी बड़ा एक्सपेंडिचर, कोविड वैक्सीनेशन के लिए 35,000 करोड़ का एक अप्रॉक्स सम, तो ये सभी चीज़ों पर डिस्कशन है यूनियन बजट में। Not to forget international events में चलें तो इसराइल पैलेस्टीन काफ़ी टाइम तक आपने ये सुना है, इसके बारे में पढ़ा है। हेरोड टेम्पल, अल-अक्सा मॉस्क का इशू जेरूसलेम का, और गाज़ा की तरफ से बमबारी इसराइल में, इसराइल की तरफ से रेसिप्रोकेट किया, रिटेलिएट किया इसराइल ने, तो इस पर आपको थोड़ा बहुत आइडिया तो होना ही चाहिए। नेक्स्ट इंटरनेशनल लेवल पर चलें तो हम एक और इवेंट देखें, treaty on the prohibition of nuclear weapon. Treaty on prohibition of nuclear weapon, यानी दुनिया की पहली एक लीगल बाइंडिंग जिससे एलिमिनेट किया जा सकेगा न्यूक्लियर वेपन को। अभी इस पे बहुत ज़्यादा सिग्नेटरीज आपको नहीं मिलने वाले, बट अगेन थोड़ा बहुत आइडिया हो वेल एंड गुड। और एक निहायत इंपॉर्टेंट टॉपिक इज़ क्वाड, हम लोग कई बार इसकी बात कर चुके हैं, क्वाड और उसका क्या इम्पैक्ट है, Quad and its impact. Now what is Quad? तो एक इनफॉर्मल बॉडी बनाई गई है बिटवीन फोर नेशंस, इसमें है इंडिया, इसमें है यूएसए, आपको मिलेगा यहाँ पर जापान और साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया।
चारों कंट्री ने मिलकर साउथ चाइना सी में चाइना की डोमिनेंस को रिड्यूस करने की बात कही है। एट द सेम टाइम एक सिक्योरिटी सिस्टम को एनहांस करेंगे एक इस पूरे रीजन में। तो इंडिया, यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया ने हाथ मिलाया, बना क्वाड। क्या करता है? करता है टू प्लस टू डायलॉग, यानी दोनों कंट्री के फॉरेन मिनिस्टर्स और डिफेंस मिनिस्टर डायलॉग टेबल पर बैठते हैं। जस्ट अभी शुरू होने वाला है एक दुनिया का सबसे बड़ा event, that is Tokyo Olympics, which was due to held in 2020, but because of COVID was, uh, it get postponed and will now be held in 2021. But it again would be called as the Tokyo Olympics of 2020. Nomenclature में बदलाव नहीं करना चाहते, बिकॉज अगर ऐसा हुआ तो 24 का 25 हो जाएगा, 8 का 29 हो जाएगा। तो इस तरीके से ओलंपिक्स का जो टेनर है, 4 ईयर का गैप है, उसको ब्रीच कर दिया जाएगा। तो इसलिए टोक्यो ओलंपिक्स 2020 ही रहेगा। ये आज तक की हिस्ट्री का सबसे एक्सपेंसिव इवेंट है। लगभग इस पे एक्सपेंडिचर की अगर बात की जाए तो लास्ट ईयर जो, अ, टोक्यो ने बताया, यानी जापान की तरफ से, अ, एक इन्फो थी, वो ये कि 26 बिलियन यूएस डॉलर वो इस पर एक्सपेंडिचर टोटल करेंगे। बट क्योंकि डिले हो गया है, अब कहा जा रहा है कि लगभग इसमें 2.8 बिलियन यूएस डॉलर का और एक बजट इंक्रीमेंट हुआ है। तो तकरीबन तकरीबन 29 बिलियन यूएस डॉलर का दुनिया का सबसे बड़ा event will be Tokyo Olympics. एक और टॉपिक अगर मैं इंपॉर्टेंट बताऊं तो वो है माइक्रोसॉफ्ट का कमिटमेंट। अभी रिसेंटली माइक्रोसॉफ्ट ने ये कमिटमेंट किया है, being one of the, uh, world's largest company, इनका कमिटमेंट है कि ये कार्बन नेगेटिव बनेंगे बाय 2030। कार्बन नेगेटिव बनने का मतलब क्या है कि जितना कार्बन ये एनवायरनमेंट में रिलीज़ कर रहे हैं उससे ज़्यादा कार्बन ये अब्जॉर्ब कर लेंगे, तो इस तरीके से ये बन जाएंगे कार्बन नेगेटिव। तो उससे पहले कार्बन न्यूट्रल बनना होगा इनको, that means जितना उत्सर्जन उतना ही अब्जॉर्प्शन, यानी जितना रिलीज एनवायरनमेंट में हो रहा है कार्बन उतना ही अब्जॉर्ब भी कर लें। साथ ही साथ इन्होंने ये भी कमिटमेंट किया है कि by the end of 2050 ये अपना सारा कार्बन फुटप्रिंट न्यूट्रलाइज कर देंगे, यानी जितना कार्बन इन्होंने आज तक अपना एमिट किया है फ्रॉम the very beginning, यानी माइक्रोसॉफ्ट की फाउंडेशन तो बहुत पहले हुई थी, 1975 में कंपनी बनी थी, तो पिछले 50 सालों का लगभग अगर डेटा देखा जाए और इतना जितना कार्बन उन्होंने एमिट कर दिया है 2050 तक ये न्यूट्रलाइज करते करते नेगेटिव कार्बन, अ, करते करते 2050 में पूरे के पूरी कंपनी को कार्बन न्यूट्रल कर देंगे। इसके लिए इन्होंने एक प्रपोज किया है 1 बिलियन का क्लाइमेट इनोवेशन फंड।
तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पर बेस्ड क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे। तो ये कुछ हमने शुरुआत के इंपॉर्टेंट टॉपिक लिए हैं। नाउ अगली वीडियो में आपको इससे आगे कंटिन्यू करते हुए हम देखेंगे कुछ और टॉपिक जिस पर इस साल पेपर में क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा रहेगी। तो अ क्विक रिकैप, सबसे पहला कोविड नाइन्टीन, सेकेंड हमारे पास फार्म लॉज आते हैं, थर्ड है हमारे पास इथेनॉल की ब्लेंडिंग इन दी इन फ्यूल, और ऑब्वियसली ये हम इंडिया की बात कर रहे हैं कि इंडिया में इथेनॉल ब्लेंडिंग कैसे होगी, कितना परसेंट होगी। नेक्स्ट इज आर सी ई पी यानी रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, जिसमें दस देश हैं आसियान के, साथ में पांच देश, अ, हमारे पास साउथ एशिया के अड़ोसी पड़ोसी, अ, जो भी, अ, साउथ ईस्ट एशिया में हैं वो लोग इसका मेंबर बनने के लिए तैयार हैं। एफ टी ए दुनिया का सबसे बड़ा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ये होगा। देन मिशन मार्स हमारे पास आता है, which again is very important. यहाँ पर, अ, जूरोंग और परसिवरेंस के बीच कंपटीशन, जूरोंग सेकंड बन गया है आफ्टर अमेरिका, मीन्स चाइना सेकंड बन गया आफ्टर अमेरिका, जिन्होंने सक्सेसफुली लैंड किया मार्स के ऊपर। करेंसी स्वैप अग्रीमेंट ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। स्वैप मतलब चेंज कर लेना। US rejoin to the Paris climate agreement, U N F C C C में यूएसए का री एंट्री, एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक। जापान ऑस्ट्रेलिया के बीच बाइलेटरल डिफेंस पैक्ट यानी रेसिप्रोकल एक्सेस अग्रीमेंट अभी रिसेंटली चल रही है डिस्कशन इस पर, तो ये भी चाइना के लिए थ्रेट है, हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। Then budget of 2021 equally important. Israel Palestine issue, आए दिन आप इस पर कुछ ना कुछ नया सुनते हैं। अब तो गवर्नमेंट भी चेंज हो गई है, Naftali Bennett has become the new prime minister replacing Benjamin Netanyahu. Treaty on prohibition of nuclear weapon is again one more important thing. Quad and its impact, क्या है क्वाड, साउथ एशिया में क्या इसका असर रहने वाला है, कौन-कौन से देश इसका पार्ट हैं, टू प्लस टू डायलॉग है क्या, ये आपको जानना है। Moving on we have one of the most, uh, important upcoming event, that is Tokyo Olympics of 2020, again is going to be held in 2021. PM, uh, has, uh, uh, sent his best wishes. Individually उन्होंने लगभग सभी प्लेयर्स के साथ बात किया, मोराल बूस्ट किया उनका, और अब उम्मीद है कि काफ़ी सारे मेडल्स इंडिया के पास आएंगे। एंड नेक्स्ट इज़ माइक्रोसॉफ्ट का commitment to be a carbon negative brand by 2030, 2050 तक जितना कार्बन उन्होंने आज तक एमिट किया है from the inception of the brand till date, सब कुछ वो न्यूट्रलाइज कर देंगे। एक और फिफ्टींथ भी टॉपिक हम यहाँ पर कवर कर लेते हैं, and that would be the recent Twitter debacle.
ट्विटर इशू यानी कि जो नए चेंजेस आए हैं आईटी एक्ट में, उसको किस तरीके से गवर्नमेंट इम्प्लीमेंट करने वाली है और जिन कंपनीज़ को प्रॉब्लम हो रही है उसका क्या रेजोल्यूशन है, ये भी इम्पॉर्टेंट रहेगा। अभी हम अगली सीरीज़ में फिर बात करेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। टिल देन कर लीजिए सब्सक्राइब इस चैनल को, बाकी सभी वीडियोस भी आप देख सकते हैं। दैट्स ऑल फॉर टुडे, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Till then take great care of your health. Thank you, bye bye.